आज के दिन क्या करना है और किन-किन बातों का ख्याल रखना है तो चलिए जानते हैं आज कैसा रहेगा आपका भाग्यव मीश राशे परिस्थितियों पर नियंत्रन इस्थापित करने का प्रयाज करेंगे लाभांश या रॉयल्टी के माध्यम से लाभ प्राप्त होगा आपका मन क्रेटिव कारियों में खूब लगेगा उपाई सुबह गाय को ताजी रोटी खिलाए व्रिशव राशे आपके वि खानी की खीर का भूग लगाएं मिथुन राशे आपके सोचे समझे सभी कारे पूरे होंगे आपके तरक्की के नए-नए मार्ग खुलेंगे परिवार में किसी मांगलिक कारेक्रम का आयोजन हो सकता है उपाई घर में घी का दिया जलाएं करक राशे बड़ा सपना से बनी वस्तुमू का भोग लगाएं सिंग राशे आपको किसी नई प्रॉपर्टी की प्राप्ति हो सकती है आज आप दोस्तों के साथ आनंद में समय विताएंगे उपाई मालक्ष्मी चालीसा का पार्ट करें कन्या राशे पिता की कोई सला आज कारी शेत्र में आपको आ वित्तिय समस्याओं के कारण चिंतित रह सकते हैं विगर्ती स्वास्ति पर विशेश रूप से ध्यान दें उपाई हन्मान चालीसा का पार्ट करें विश्चिक राशे अधिक सकारात्मक सोचने के लिए खुद को प्रेरित करें पैसे का अन्यंत्रित तरीके से खर्च हो सक उपाई शिव चालीसा का पार्ट करें धनु राशी प्रभाफशाली व्यक्तियों का सहयोग मिलेगा अपने धन का उपयोग धार्मिक कारियों में कर सकते हैं उपाई काली मां के आगे तेल का दीपक जलाएं मकर राशी आर्थिक तंगी के कारण कोई महत्वकूर्ण कारिय रुख सकता है, घर की अनवन से तनाव का सामना करना पड़ सकता है, उपाए घर के मुख्य द्वार पर दीपक जलाए कुम्भ राशी, आपको किसी वाद विवात में पढ़ने से बचना होगा, राजनीती में कदम बढ़ा रहे लोगों को थोड़ा सावधान रहने की आवश्यक्ता है, उपाए विश्णु भगवान की उपासना करे मीन राशी, आज आप सकारात्मक महसूस करना शुरू कर सकते हैं, नए पैसे कमाने के अवजर लाबकारी सावित होंगे, उपाए सुन्दर कान का पाठ करे आज की राशी फल में बस इतना ही, कल लेकर फिर हाजिर होंगे कल का राशी फल, तब तक के लिए दीजिया अनुमती, नमस्कार